क्या चाइना ने अपने 11 dashline की घोषणा कर दी है? मन में ख्याल आएगा 9 dashline सुना था, ये 11 dashline कहाँ से आ गया? तो आज ऐसा ही कुछ झटका दिया है विएतनाम को चाइना ने। कहते हैं रंगे हुए सियार ज्यादा दिनों तक रंगे नहीं रह सकते हैं, वैसा ही कुछ हो रहा है यहाँ पर। जानेंगे विएतनाम को कैसे मिला है झटका, जिसके बाद विएतनाम भारत की तरफ देख रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत करने वाला है बहुत बड़ा धूम धड़ाका, दो परमाणु मिसाइलों का परीक्षण, और ये परीक्षण बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। खास तौर पर एक ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल जो कि सबमरीन से दागी जाने वाली है। 11 से 16 मार्च भारत कौन सा धूम धड़ाका कर रहा है, जानेंगे क्या है मामला। CIS news network के इस एपिसोड में हमेशा की तरह आपको जानने को बहुत कुछ और नया भी मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप, काफी पुराना मैप लग रहा होगा ये। ये मैप 1947 का है और इस मैप में चाइना के 9 dashline नहीं थे, बल्कि चाइना के 11 dashline थे। इसकी गिनती करते चलिए, ताइवान, ताइवान के बाद अगर गिनती करते चलेंगे तो यहाँ पर विएतनाम के इलाके तक भी ये पूरा का पूरा इलाका 11 dashline कहलाता था। लेकिन उस समय चाइना कमजोर था। चाइना कमजोर होने के साथ साथ इतना आक्रामक नहीं था। धीरे धीरे चाइना ने अपने आप को समेटना शुरू कर दिया। पहले ये जो मैप था, इस मैप का दावा 11 dashline तक था। फिर इन्होंने ताइवान को छोड़ा और इधर विएतनाम को छोड़ा, क्योंकि विएतनाम काफी शक्तिशाली था। दो इनके लाइन टूट गए तो हो गया 9 dashline. फिर हाल फिलहाल में एक मैप जारी किया गया था करीब पिछले साल, साल की शुरुआत में ही, जिसमें ताइवान को भी शामिल किया गया और तब ये हो गया 10 dashline, यानी एक लाइन अभी भी बची हुई थी और इस एक लाइन को चाइना ने अब शुरू कर दिया है हथियाना। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं, गल्फ ऑफ टोंकिन के समझौते को चाइना यहाँ पर दरकिनार कर रहा है और एक नई लाइन बना रहा है। कह रहा है कि यहाँ गल्फ ऑफ टोंकिन में जो कुछ चीजें हैं वो हमारी हैं। अब ये है क्या सीन, गल्फ ऑफ टोंकिन कहते किसको हैं? तो ये जो इलाका देख रहे हैं ना विएतनाम और चाइना के बीच में, ये पानी वाला इलाका, इस पानी वाले इलाके को इस वक्त चाइना ज्यादा से ज्यादा हिस्से को अपने अंदर लाना चाहता है। अब आपको पुराना मैप देखिए, ये वो जो 11 dashline को बतलाता है। 2004 में भी चाइना और विएतनाम के बीच में इस चीज को लेकर लड़ाई हुई। वैसे आपको बता दें विएतनाम से एक युद्ध भी हो चुका है, पर 2004 की जो बात थी वो बहस थी और ये बहस किसी न किसी तरीके से मीटिंग के जरिए सुलझा ली गई और सुलझाने के बाद कहा गया कि चलो भैया अब नया समझौता हो गया, इस समझौते के तहत हम भी शांति से रहेंगे, तुम भी शांति से रहना। काफी समय तक चाइना यहाँ शांति से रहा, लेकिन अब चाइना ज्यादा शांति से नहीं रहना चाह रहा है। घटनाक्रम कैसे बदलते हैं उसको देखिए। अक्टूबर महीने में डॉक्टर एस जयशंकर पहुंचते हैं विएतनाम। विएतनाम में खूब स्वागत होता है। ये यहाँ पर कई सारी चीजों से मुलाकात करते हैं, यहाँ के धार्मिक गुरुओं से भी मुलाकात करते हैं। इसके अलावे यहाँ के नेवी के जो ऑपरेशनल सेंटर थे वहाँ भी जाते हैं। डॉक्टर एस जयशंकर के बाद चाइना को कुछ ऐसा लगने लगता है कि यहाँ पर जाना बहुत जरूरी है और जिनपिंग अपने दो दिनों की मीटिंग में से सिर्फ एक दिन की मीटिंग करते हैं। उनके देश में आर्थिक मीटिंग जो होती है वो दो दिन की होती है और दोनों दिन बेहद महत्वपूर्ण होता है, लेकिन एक दिन की ही मीटिंग जिनपिंग करते हैं और उसके बाद विएतनाम रवाना हो जाते हैं। विएतनाम पहुंचते हैं, इनका स्वागत बहुत अच्छे से किया जाता है और इस स्वागत के बाद ये कई जगह पे ऐसे रिश्ते को दिखाते हैं जैसे कि हम और तुम बहुत बड़े दोस्त हों। कहा जाता है कि जब डिनर कर रहे थे जिनपिंग तो जिनपिंग ने ये कहा कि भैया हम तो रिश्तेदार हैं, हमें ऐसे ही बीच-बीच में मिलते रहना चाहिए। ये सब कुछ हुआ। जिनपिंग ने अच्छा रिश्ता बनाने की कोशिश करी, वो विएतनाम से बाहर आ गए और उनका इरादा था कि विएतनाम अमेरिका और भारत के साथ मिलना जुलना छोड़ दे। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए जिसमें कहा गया कि एशिया के मामलों में आप मत घुसिए, लेकिन यहाँ विएतनाम इस बात को बहुत अच्छे से जानता है कि आज नहीं तो कल चाइना वापस से अपने अलेवन dashline पर आएगा और हमारी टेंशन चाइना के साथ बढ़ेगी। अब इसमें एक नया आग में घी डालने वाला काम क्या हो गया, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। चाइना को एक बड़ा ऑयल फील्ड मिल गया। इस ऑयल फील्ड के बाद दक्षिण चीन सागर में ये तो तय हो ही गया कि पूरा का पूरा दक्षिण चीन सागर बहुत सारे खजानों से भरा हुआ है। अब जहां खजाना का नाम आता है वहां चाइना आक्रामक हो जाता है। आज नहीं तो कल अलेवन dashline की बात तो आनी ही थी और ये अब निकलकर सामने आ गई है। फिलीपींस के बाद अब चाइना का ध्यान चला गया है टोंकिन के ऊपर और इसने बेसलाइन को नया ड्रॉ कर दिया है। चाइना धीरे-धीरे आक्रामक होगा, ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। ऐसे में चाइना के खिलाफ जितना कोई देश अपने आप को मजबूत कर लेता है उतना ही बेहतर है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, चाइना ने दुनिया भर में रेयर अर्थ मटेरियल के लिए दुनिया भर में अपना विस्तार किया है, अपने ऊपर निर्भरता बढ़ाई है और इस रेयर अर्थ मटेरियल का कई सारा हिस्सा दक्षिण चीन सागर और उसके आसपास के देशों से भी मिलता है। तो चाइना हर हाल में इन्हें जाने नहीं देगा। अब भारत भी इस चीज को समझ रहा है कि यहाँ पर कल की डेट में कुछ भी हो सकता है। ऐसे में भारत ने भी अपनी तैयारी यहाँ पर बहुत ज्यादा मजबूत करनी शुरू कर दी है। इसी क्रम में भारत दो न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल को दागने जा रहा है अगले ही हफ्ता। अब दागने का मतलब ये नहीं है कि किसी देश पर फायर करने जा रहा है। ये जो मिसाइल है, ये मिसाइल 11 और 16 मार्च को फायर किए जाएंगे। दोनों ही मिसाइल बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। पहला मिसाइल कौन सा है? K four submarine launched ballistic missile, K four, जिसकी रेंज है 3550 किलोमीटर करीब करीब। घींच तान कर अगर इसको कहें कि एक्सटेंडेड रेंज में कितना तक जाएगा तो 4000 किलोमीटर तक ये जाएगा। इसके लिए बे ऑफ बंगाल में एक नोटम जारी किया गया है। के फोर एक सबमरीन से लॉन्च होने वाली न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है और ये सेकेंड स्ट्राइक की क्षमता देती है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत का ये धूम धड़ाका छोटा नहीं है, के फोर भी एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है। तो वहीं दूसरा परीक्षण जो भारत करने जा रहा है वो है अग्नि फाइव का, और 5000 किलोमीटर रेंज के साथ ये भी भारत की बेहद धमाकेदार मिसाइल है। दोनों ही मिसाइलें भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इसलिए इस परीक्षण को भी बेहद महत्वपूर्ण कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये न्यूक्लियर स्ट्राइक की क्षमता देता है। अब भारत के पास पानी से भी न्यूक्लियर मिसाइल को छोड़ने का ताकत है, जमीन से भी है और आसमान से भी है। इसे कहते हैं न्यूक्लियर ट्रायड। और ये जो कैपेबिलिटी है, ये कैपेबिलिटी भारत के लिए सबसे बढ़िया है और इस बात की क्षमता देती है कि सेकंड स्ट्राइक भारत कर सके। सेकंड स्ट्राइक का क्या मतलब है? भारत ने जैसे साइन कर रखा है कि हाँ जी हम पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन दूसरी बार इस्तेमाल करने लायक रहेंगे तभी तो। तो अगर आपके पास तीनों क्षमताएं हैं, जमीन, आसमान, पानी, तो इसका मतलब है आप सेकंड स्ट्राइक कर सकेंगे और सेकंड स्ट्राइक जबरदस्त हो सकता है। न्यूक्लियर कैपेबल सबमरीन वाली अगर मिसाइल है तो खास तौर पर चाइना जैसे दुश्मन जिसका सबसे ज्यादा सघन इलाका पानी के पास है, वहां निशाना बनाना ज्यादा आसान होगा। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।